आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri. हम urbanization में आगे बढ़ते जा रहे हैं। कोशिश करूंगा कि 20 अक्टूबर तक पूरा urbanization कंप्लीट कर दूं, तो ये मॉड्यूल कंप्लीट हो जाएगा। तो आज हम post gupta period की बात करेंगे। एक मॉड्यूल, एक पार्ट मैं छोड़ रहा हूं अभी फिलहाल, उसको लास्ट में करूंगा। तो post gupta period urbanization की हम बात करने वाले हैं। ट्विटर और इंस्टा पे आ गया हूं, लिंक्स दिए हुए हैं डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में। और ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, इस पर आप pdf ले सकते हैं। वैसे आपको बता दूं कि मैं इसमें कोई पेन यूज नहीं करूंगा। एक्चुअली मैं थोड़ा सा बाहर हूं तो मैं टैबलेट लेके ही नहीं आया हूं, तो आपको थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। सब समझा दूंगा मैं एक एक चीज, आप लिखते चलिए। और जिनके पास किताब है तो फिर तो समझ ही जाएंगे, उसमें तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। तो इंडियन सब कॉन्टिनेंट की सबसे पहले बात करते हैं। पहले हम post gupta era की बात करते हैं। देखिए आपको पता ही है कि हड़प्पा के बाद हमारा वैदिक पीरियड आया, जिसकी हमने बात की है, वहां पे urbanization कैसा था, था कि नहीं था। मौर्यंस और gupta period की बात मैं बाद में करूंगा, मैंने बताया कि वो चीज मैं अभी छोड़ रहा हूं, लेकिन आप ध्यान दीजिएगा कि मौर्यंस आए फिर और फिर gupta आए। तो ये दोनों में gupta को तो गोल्डन एज ऑफ इंडिया बोला जाता है, जबरदस्त urbanization डेवलप्ड था। और हमको अशोक ने तो बहुत, अशोक के तो बहुत सारे शिलालेख मिलते हैं, इंस्क्रिप्शंस gupta के भी अशोक के भी मिलते हैं। तो मौर्यंस और gupta के बारे में तो हमको अच्छे से मालूम है कि वहां पे urbanization कैसा, शहरीकरण कैसा था, शहर कैसे थे। लेकिन post gupta पॉलिटी, अब हम मेडिवियल इंडिया की तरफ चले गए हैं। post gupta पॉलिटी कैसी थी वो हमको देखना है। post gupta मतलब जब gupta के बाद है, gupta जो पीरियड था 600 कॉमन एरा के बाद, मतलब आज से 1400 साल पहले post gupta period पीरियड जो है वो शुरू होता है और ये 1200 तक चलेगा जब तक इस्लाम का रूल भारत में नहीं आया। तो post gupta era की बात करें, ये बहुत ही फ्रैगमेंटेड था। gupta ने जिन लोगों को, gupta empire ने जिन एम्पायर्स को अपने पास लिया था, अपने कब्जे में लिया था, अब वो बिखर गए और अब छोटे छोटे किंगडम्स में बट गए। तो ऐसा है, यहां से फिर फ्यूडलिज्म, देखिए अगर भारत में फ्यूडलिज्म की बात करें, सामंतवाद की बात करें, तो gupta से ही शुरू होती है। gupta ने, gupta ने क्या किया कि लैंड बांटने, जो लैंड है, जो भू है, वो बांटने शुरू किए और यहां से भी फ्यूडलिज्म की डिबेट शुरू होती है। यहां पे यह भी आर्ग्यू किया जाता है कि स्टेट जो है वो एग्रेरियन एक्सपेंशन और पॉलिटिकल इंटीग्रेशन की वजह से इवॉल्व हुए। पॉलिटिकल इंटीग्रेशन हुआ, जब इंटीग्रेशन होगा, जब सारे छोटे छोटे गांव और एम्पायर साथ में आएंगे तो क्या होगा, पॉलिटिकल इंटीग्रेशन होगा। और अगर एग्रीकल्चर एक्सपैंड करेगा तो समृद्धि आएगी। वहां से भी post gupta पॉलिटी जो है उसका इमरजेंस हुआ और डेवलपमेंट हुआ, हम ये भी देखते हैं।
लेकिन दोस्तों हमको बहुत ज्यादा एविडेंसेस नहीं मिलते हैं। इंटीग्रेशन वर्क चले पॉलिटिकल, पॉलिटिकल लेवल पे, एग्रेरियन, एडमिनिस्ट्रेटिव, रिचुअल, कल्चरल, लेकिन एक्सकवेशन जिस तरीके से करनी चाहिए थी post gupta era में वो हमको देखने को नहीं मिलती है। भाई हमको सारे सबूत कहां से मिलेंगे? जो हमारे कॉइन्स हैं इतने सालों पहले चलते थे, जितना ज्यादा आर्कियोलॉजिकल मतलब कॉइन्स हो गए, बीट्स हो गए, पॉटरी हो गई, कल्चर क्या था, वो सब जो भी दफन है वो खोज खोज खोद खोद के निकालो। अब वो खोद के कौन निकालेगा? आर्कियोलॉजिकल, आर्कियोलॉजिस्ट, वो सब आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया करेगी। तो post gupta era को इतना ज्यादा एक्सप्लोर नहीं किया गया है, ठीक है। अब हम ये देखते हैं कि आर्कियो-, अभी मैंने आर्कियोलॉजिकल, आर्कियोलॉजी की बात की, तो हम अर्बनिज्म फ्रॉम आर्कियोलॉजिकल एविडेंस की बात करते हैं कि हमको आर्कियोलॉजी से क्या देखने को मिलता है। देखिए हम इंस्क्रिप्शन से भी ले सकते हैं, क्या है हमारे पास सोर्सेस क्या है, या तो टेक्स्ट मिल जाए या इंस्क्रिप्शन जो लिखा है शिलालेख पत्थरों पे लिखा हो या दीवारों पे लिखा हो वो मिल जाए, पेंटिंग्स मिल जाए, या फिर हम आर्कियोलॉजी खोद के निकालें। जो भी भाई ये देखो कॉइन्स चलते होंगे, वो कॉइन्स आज भी होंगे, मेटल्स तो खराब होता नहीं, चलता ही रहेगा। आपका स्टील जो है, हम सब मर जाएंगे, स्टील चलेगा, तो मेटल्स तो रहेंगे ही रहेंगे, वो मिल गए हमको, और उसके बाद हम कंपेयर करते हैं। तो आर्कियोलॉजिकल एविडेंस की बहुत ज्यादा दिक्कत है। यहां पे यही प्रॉब्लम है कि एक्सटेंसिव एक्सकवेशंस, खुदाई बहुत तगड़े तरीके से खुदाई जो है या एक्सप्लोरेशन जो है वो नहीं की गई है, ठीक है। जिस तरीके से ancient history की हड़प्पा सिटीज को एक्सप्लोर करने के लिए हमने एक्सकवेशन की थी, वैसे यहां पे एक्सकवेशन हमको देखने को नहीं मिलती है। हाँ, इंस्क्रिप्शन और टेक्स्ट है वो डेफिनेटली इनपुट देते हैं कि सेटलमेंट कैसा, कैसा रहा होगा, लेकिन ज्यादातर आर्कियोलॉजिकल वर्क्स जो हैं उसमें हैबिटेशन साइट्स को कंप्लीटली इग्नोर किया गया है या डिसमिस किया गया है, क्योंकि ये रिसर्च के लिए इंपॉर्टेंट ही नहीं है। तो भाई जब एक्सकवेशन नहीं होगा तो डेफिनेटली एविडेंसेस की कमी रहेगी ही रहेगी। रिसर्च जो है मटेरियल रिमेन्स, मतलब एक्सकवेशन हम मटेरियल के लिए तो निकालते हैं कि कुछ हमको मिल जाए, कोई मूर्ति मिल गई, कोई मूर्ति मिल गई तो इसका मतलब है कि अच्छा उस समय पूजा हुआ करती होगी। तो रिसर्च जो है, जो रिसर्च की भी गई मटेरियल रिमेन्स को लेके, वो पूरी कंसंट्रेटेड थी रिलीजियस स्ट्रक्चर या फिर मोनास्टिक या फिर टेम्पल कॉम्प्लेक्स को लेके, कि वहां पर रिलीजियसली कैसा था post gupta period, या मोनास्टिक रिमेन्स कैसे हैं, मंदिर था कि नहीं था, इस तरीके से। तो स्ट्रक्चरल रिमेन्स जो हैं वो हमको आर्किटेक्चर के बारे में तो बताते हैं, लेकिन they were mostly religious. Human settlement कैसे थे, इंसान कैसे रहते थे, इंसानों का शहरीकरण था कि गांव में, इसकी कोई हमको एविडेंस नहीं मिलती, ज्यादा नहीं मिलती, क्योंकि एक्सकवेशन की कमी है।
तो वास्ट एरिया जो है आर्कियोलॉजिकल रिकॉर्ड का, वो अभी तक एक्सप्लोर किया ही नहीं गया है। ये दिक्कत है, इसीलिए आप देखते होंगे मौर्यन, देखिए इंडस वैली सिविलाइजेशन पे एक्सटेंसिव रिसर्च, मौर्यन gupta पे, post gupta जहां पे आता है हमको इतनी ज्यादा हमको पता नहीं मिलता है, वो डार्क फेज है, डार्क फेज तो नहीं कहेंगे लेकिन हमको इतना मालूम नहीं चलता कि हुआ क्या। ठीक है, post gupta पॉलिटी जो रही है, urbanization, स्पेशली अगर urbanization की बात करें हम, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि बिल्कुल ही हमको एविडेंसेस नहीं मिलते हैं। अब एविडेंसेस की बात हो रही है तो हम पूरे भारत भ्रमण करेंगे। सबसे पहले तो नॉर्थ इंडिया के बारे में जानते हैं। नॉर्थ इंडिया नॉर्थ इंडिया के बारे में हमको क्या क्या पता, याद ध्यान दीजिएगा, post gupta के बारे में बता रहा हूं। gupta के बाद क्या हुआ, मौर्यंस के बाद gupta है, उसके बाद क्या हुआ, 600 कॉमन एरा के बाद क्या हुआ, सेवेंथ सेंचुरी में क्या हुआ, ये बता रहा हूं मैं। नॉर्थ इंडिया में क्या हुआ, नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट जैसे रावलपिंडी हो गया पंजाब में, अभी तो पाकिस्तान में है रावलपिंडी, आपको पता ही है। ये बहुत इंपॉर्टेंट सेंटर रहा, बहुत इंपॉर्टेंट सेटलमेंट रहा। अर्ली हिस्टोरिक पीरियड में यहाँ पे बढ़िया urbanization हुआ, जैसे तक्षशिला हो गया, वो भी आपको रावलपिंडी में ही दिखेगा, वहां पे बढ़िया urbanization था। तक्षशिला यूनिवर्सिटी भी ओल्डेस्ट यूनिवर्सिटी है। लेकिन post gupta era की हमको कोई एविडेंस नहीं मिलती है। हालांकि गंगा प्लेन्स में हमको मल्टीपल कल्चर, मल्टीपल कल्चरल साइट्स देखने को मिलती हैं। मैंने बताया ना कि यहाँ पे जो एक्सकवेशन हुई वो मेनली रिलीजियस पर्पस को लेके हुई है। लोगों का कैसा था, हैबिटेशन के बारे में इतना पता नहीं लगाया जा सकता है। बहुत सारी गंगा प्लेन में हमको साइट्स मिली हैं जो 200 साल तक रही होंगी, और बहुत सारे ऐसे एविडेंस भी मिले हैं। अब एक्सकवेशन इसका मतलब ये नहीं है कि बिल्कुल ही एक्सकवेशन, कुछ एविडेंस आपको मिले हैं। कुछ साइट्स में हमको ये देखने को मिलता है कि post gupta period जो है वो एविडेंस देती है यहां पे पॉपुलेशन की लाइफस्टाइल का डिक्लाइन हुआ। There was a decline in the lifestyle of the population. मतलब जो Gupta era, Gupta area golden era था, अब बट गया, पॉलिटिकल इंटीग्रेशन उतना था नहीं, तो डेफिनेटली पॉपुलेशन की लाइफस्टाइल घटी। तो ये हमको कुछ एविडेंसेस हमने हमको ऐसे मिलते हैं जिससे ये हमको पता चलता है। आर एस शर्मा ने, हालांकि आर एस शर्मा ने मतलब एक तरीके से अगर डी urbanization है तो इसको आर्ग्यू किया आर एस शर्मा ने, ठीक है। अब ये चीज सही है बहुत सारी साइट्स के लिए। आप समझ रहे हैं मैं कहना क्या चाह रहा हूं? मैं कहना ये चाह रहा हूं कि हम urbanization से डी urbanization की तरफ बढ़ गए। जो लाइफस्टाइल था gupta period में वो लोगों का नहीं रहा होगा। एविडेंसेस ज्यादा जो एक्सकवेशन हुई है, आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस, वो रिलीजन को लेके हुई है, टेम्पल को लेके, लेकिन कुछ एविडेंसेस ऐसे मिले हैं जिसमें हमको ये पता लगता है कि लोगों का लाइफस्टाइल डिक्लाइन हुआ। बहुत सारी ऐसे साइट्स हैं जिसमें हमको ये सबूत मिलते हैं। नॉर्थ इंडिया की बात कर रहा हूं, अभी हम पूरे भारत की बात करेंगे। जैसे अतरंजी खेरा, कौशाम्बी, यहां पे डिस्टर्ब आर्कियोलॉजिकल रिकॉर्ड मिलते हैं। हस्तिनापुर में भी, वीरपुरा, यहां पे कुछ स्ट्रक्चर्स मिलते हैं। अगर हमको लोगों की लाइफस्टाइल को जानना है तो हम क्या देखेंगे? हम पॉटरी देखेंगे, हम क्राफ्ट देखेंगे, तो हमको कुछ स्ट्रक्चर्स यहां पे मिलते हैं जिससे ये पता लगता है कि भैया लाइफस्टाइल कम हुई। कुछ जगह हमको बिल्कुल रिलीजियस स्ट्रक्चर्स देखने को मिलते हैं, जैसे श्रावस्ती उत्तर प्रदेश में, सोंख में जो मथुरा डिस्ट्रिक्ट में आता है, वहां पे हमको रिलीजियस स्ट्रक्चर देखने को मिलते हैं। दिल्ली की बात करें तो लाल कोट, लाल कोट जो है जो दिल्ली में है, जो कि डिवाइड था राजपूत पीरियड में, उसको डिवाइड किया गया था इलेवन टू ट्वेल्थ सेंचुरी में, वहां पे हमको कोई बहुत बड़ा मेजर स्ट्रक्चर नहीं मिला है। यानी कि कहने का मतलब यह है कि मेजर स्ट्रक्चर ना मिलने का मतलब यह है कि बहुत जबरदस्त लाइफस्टाइल नहीं रही, जैसा कि मौर्यन और गुप्ता एरा में ही, यानी कि अर्बन डिक्लाइन हुआ है, डेफिनेटली अर्बन डिक्लाइन हुआ है, यह पता लगता है। साथ ही साथ देखिए, एक तरफ तो हम ये कह रहे हैं अर्बन डिक्लाइन, लेकिन कुछ जगह हमको ऐसे एविडेंस भी मिलते हैं जो अर्बन लाइक एक्टिविटी को दर्शाता है, जैसे रोपड़, रूपनगर डिस्ट्रिक्ट पंजाब में है ये। Sutlej, it is situated on the banks of Sutlej. Punjab को लैंड ऑफ फाइव रिवर्स बोला जाता है, तो सतलज के पास है। तो ये बताता है कि ये रूपनगर में basically well constructed special brick building थी, बिल्डिंग्स को प्रॉपरली कंस्ट्रक्ट किया गया था और ब्रिक्स का यूज किया गया था, ईंटों का यूज किया गया था। यही पुराना किला दिल्ली में भी हमको पता चलता है कि स्ट्रक्चरल रिमेन्स। देखो यार, अगर हमको बेक्ड ब्रिक मिल, ब्रिक मिल रही है, आप गांव में जाएंगे, गांव में कच्चा मकान होता है, लेकिन आप शहरों में निकलिए, पक्के मकान, बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स, तो इसका मतलब वो अर्बनाइज्ड है, डेवलप्ड है। तो हमको कुछ जगह ऐसा मिलता है कि अर्बन लाइक एक्टिविटीज देखने को मिलती है। कन्नौज की बात करते हैं, सबसे फेमस सिटी, सबसे इंपॉर्टेंट सिटी कन्नौज जो है, कन्नौज के लिए तो भैया ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल हो गई। भागीरथी रिवर के किनारे जो है वो सिचुएटेड है फर्रुखाबाद डिस्ट्रिक्ट यूपी, है ना, एंशिएंट सिटी है ये, यूपी में ही है। किसकी कंस्टिट्यूएंसी कन्नौज, चलो कमेंट बॉक्स में बताओ। यहां पे भी हमको बहुत सारी चीजें देखने को मिलती हैं। एक्सकवेशन हालांकि कन्नौज में ज्यादा नहीं हुआ, लेकिन कुछ स्ट्रक्चरल रिमेन्स मिलते हैं जो हमको बहुत इंफॉर्मेशन देते हैं, जैसे टेराकोटा प्लेक्स मिलते हैं, यहां पे डिस्कवर किया गया है। ऐसे ही राजघाट एक बहुत बढ़िया साइट है वाराणसी में, जहां पे एक्सकवेशन ये हमको बताती है 300 से 700 कॉमन एरा के बीच में कुछ स्ट्रक्चर्स ऐसे थे जो बड़े एडवांस्ड थे। यहां पे जो प्लानिंग हुई, आर्किटेक्चर हुआ, वो एडवांस्ड थे। यानी कि एक जगह तो हमको देखने को मिलता है कि अर्बन लाइफस्टाइल डिक्लाइन हुई, कुछ जगह देखने को मिलता है कि अर्बन कैरेक्टरिस्टिक्स, कैरेक्टरिस्टिक्स थी। जो घर थे वो बड़े थे, रूम्स का साइज बड़ा था, स्ट्रक्चर्स जो हैं वो नदी के किनारे होते थे, अंडरग्राउंड स्ट्रक्चर्स भी मिले हैं, वेल्स और ब्रिक बिल्ड ड्रेन्स भी मिले हैं। तो ये सब रोड्स और लेन्स भी मिले हैं। जो लेआउट था, घर का दरवाजा सीधा रोड पे ही खुलता था, तो टाउन्स वेल प्लान्ड थे, ये भी हमको देखने को मिलते हैं कुछ जगहों पे, हर जगह पे नहीं।
उसके बाद ईस्टर्न इंडिया पे हम आ जाते हैं। ईस्टर्न इंडिया की बात करते हैं। ईस्टर्न इंडिया बिहार हो गया, उड़ीसा हो गया, बंगाल हो गया, जो कि देखिए सबसे इंपॉर्टेंट सेंटर, क्योंकि एक्चुअली में यहीं से एक्सपेंशन शुरू हुआ। तो ईस्टर्न इंडिया जैसे बिहार में तो हमको बहुत कुछ मिलता है जो post gupta era को जस्टिफाई करता है और मतलब टेस्टिफाई करता है, बताता है post gupta era के बारे में। वैशाली, पाटलिपुत्र, चंपा, यहां पे तो हमको मटेरियल रिमेन्स नहीं मिलते हैं। आर्कियोलॉजिकल वर्क जो है ये नालंदा या फिर अंतिचाक, यहां पे ज्यादा फोकस किया गया और यहां पे हमको स्कल्पचरल, स्कल्पचरल रिमेन्स मिलते हैं, मतलब मटेरियल रिमेन्स यहां पे मिलते हैं। जैसे कुर्की हाथ 200 से ज्यादा ब्रॉन्ज इमेज हमको मिली है। एक और साइट है इतखोरी हजारीबाग में, वहां पे भी हमको बुद्धिस्ट और ब्राह्मणिकल स्कल्पचर्स मिलते हैं। अब अभी मैंने आपको बताया था कि यहां जो बेसिकली एक्सकवेशंस हो रही हैं ये रिलीजियस पर्पस के लिए, मतलब क्या उस समय लाइफस्टाइल, देखिए आप, अगर आप धर्म को समझ लें तो आप लाइफस्टाइल को भी समझ लेंगे, लेकिन लोगों की लाइफस्टाइल कैसी थी ये यहां पे बहुत अच्छे से समझने की कोशिश नहीं की गई। गोल्ड कॉइन मिलता है हमको शशांक के, 3 गोल्ड कॉइन ललितादित्य के मिलते हैं जो कश्मीर के राजा थे। गोल्ड कॉइन गोविंद आचार्य देव के भी मिलते हैं। सिल्वर कॉइन्स यहां पे भोजवन प्रतिहार के भी मिलते हैं, प्रतिहार डायनेस्टी के। ईस्टर्न इंडिया पे हमको मटेरियल रिमेन्स मिलते हैं, ठीक है। माउंट्स मिलते हैं कुछ जगह, तो क्रिमिला, क्रिमिला में माउंट्स मिलते हैं हमको, शिव टेम्पल मिलता है। शिव टेम्पल तो अलेक्जेंडर कनिंघम में खोजा। हमको ईस्टर्न इंडिया में बुद्धिस्ट और ब्राह्मणिकल स्ट्रक्चर्स, स्कल्पचर्स जो हैं बहुत सारे मिलते हैं, ठीक है। आप उड़ीसा की बात करते हैं, उड़ीसा में अगर बात करें तो मनिक पताना जो पुरी के पास है, वहां पे भी हमको बहुत कुछ मिलता है। सबसे बड़ी बात है वहां पे हमको ट्रेडिंग के एविडेंस मिलते हैं कि यहां से ट्रेड होता था। लोग यहां पे नहीं रहते थे, हैबिटेशन के बारे में हमको ज्यादा पता नहीं लगता है, लेकिन चाइना से ये लोग ट्रेड करते थे। तो एक तरफ हम देख रहे हैं कि कुछ एरिया ऐसे हैं, अभी तक हमको ये नहीं पता चला कि लोग कैसे रहते थे, लेकिन डेफिनेटली कुछ एरिया ऐसे हैं जिनमें अर्बन लाइक कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। जो अभी जब मैं कैरेक्टर ऑफ अर्बनिज्म की बात करूंगा तब आपको थोड़ा और अच्छे से समझ में आएगा। बंगाल की बात करते हैं तो बंगाल में भी हमको मोनास्टिक कॉम्प्लेक्स मिलता है, यहां पे भी भैया पूजा होती होगी, इसका मतलब। गंगा महानदी, तीस्ता महानंदा फ्लड प्लेन्स पे आ जाइए, ये भी यहां पे न्यूमरस साइट्स हैं, बहुत ज्यादा एक्सकवेशन हुआ है। Mahananda, Teesta Mahananda flood plain, Ganga Mahananda flood plain जो कि नॉर्थ बंगाल में है, यहां पे भी जबरदस्त एक्सकवेशन हुए। और ये एरिया बताते हैं, ये वाला जो एरिया था, ये तीस्ता महानंदा फ्लड प्लेन हो गया, गंगा महानंदा, यहां से मेन ऑक्यूपेशन होता था gupta और post gupta era का भी। बहुत सारे मोनास्टिक कॉम्प्लेक्स हमको यहां पे देखने को मिलते हैं। Seventh to twelfth century common era बहुत ऐसे सेटलमेंट को दिखाता है जहां पे हमको मड और रैम्ड ब्रिक भी देखने को मिलते हैं, पॉटरी भी देखने को मिलते हैं, बीड्स भी देखने को मिलते हैं, चाइनीज कॉइन्स भी, यानी कि ट्रेड होता ही होगा।
gupta era में हम देखते हैं कि जहां बर्न्ड ब्रिक स्ट्रक्चर्स देखने को मिलते हैं, आर्टिफैक्ट, सील्स, बीड्स, बैंगल्स, मतलब gupta era हाईली मॉडर्नाइज्ड था, मतलब अर्बनाइज्ड बढ़िया था, urbanization अच्छा था। post gupta era में हमको ये सब देखने को नहीं मिलता है क्योंकि उस तरीके से इसको ढूंढने की कोशिश ही नहीं की गई या मिला नहीं। समझ गए? फिर बांग्लादेश पे आ जाइए। बांग्लादेश की बात करें तो बांग्लादेश में भी हमको बहुत सारे, देखिए आप बांग्लादेश में ये सब पहले बंगाल का एरिया हुआ करता था, तो बांग्लादेश का जो बीरमपुर एरिया है, दिनाजपुर डिस्ट्रिक्ट में जो करता है, यहाँ पे फॉल करता है, वहां पे भी हमको बुद्धिस्ट और ब्राह्मणिकल स्ट्रक्चर देखने को मिलते हैं, लेकिन हैबिटेशन यहां पे भी हम बहुत अच्छे से समझ नहीं पाए, तो इसलिए मैंने पहले ही क्लियर कर दिया था हैबिटेशन हमको बहुत अच्छे से पता नहीं चला है। और यही सेम चीज आपके बगुरा डिस्ट्रिक्ट में भी है, यानी कि बांग्लादेश में भी हमको स्कल्पचर्स तो देखने को मिलते हैं but that depicts the religion. ठीक है, साउथ इंडिया की बात करें, साउथ इंडिया में भी सेम चीज यही है। साउथ इंडिया में भी एविडेंसेस जो आर्कियोलॉजिकल रिमेन्स हैं वो टेम्पल सिटीज, टेम्पल्स के बारे में हमको ज्यादा देखने को मिलते हैं। इंस्क्रिप्शंस हैं, देखिए इस, इस डेफिनेटली इंस्क्रिप्शंस हैं, लार्ज बहुत बड़े शहर हुआ करते थे, ये इंस्क्रिप्शंस में लिखा हुआ है। और अर्बन लाइफ एविडेंस हमको यहां इंस्क्रिप्शन से देखने को मिलता है। जैसे कावेरी पट्टनम है तंजावुर में, तमिलनाडु में, वो अपने टेम्पल्स के लिए, आर्किटेक्चर के लिए जाना जाता था, लेकिन हैबिटेशन कैसा था पता नहीं। ये एक बड़ी दिक्कत रही है post gupta era में। वेस्टर्न और सेंट्रल इंडिया की बात करें, जैसे नासिक, नेवासा, महाराष्ट्र के जो एरिया हो गए, वहां पे हमको कोई खास post gupta era के रिमेन्स मिलते ही नहीं है। भाई रिमेन्स मिलेंगे तभी तो, देखो यार सिंपल सी बात, पूरे भारत में देखा गया, फिर कंपेयर होता है कहां कहां post gupta era के रिमेन्स मिल रहे हैं। तो पूरे भारत में अगर मान लो कहीं पे नहीं मिल रहे हैं, जैसे मान लो कि कोई 600 के बाद कोई डायनेस्टी आई, उसके कॉइन्स हमको मिलने शुरू हुए, तो वो कॉइन्स जो हैं वो हर जगह मिलने चाहिए ना, नहीं मिल रहे हैं इसका मतलब उस डायनेस्टी के रिमेन्स है ही नहीं वहां पे। तो सबसे पहले तो हमको यही जानने की जरूरत है कि हम urbanization को डिस्टिंग्विश कैसे करें, कैसे अगर post gupta era में हमको urbanization, क्या urbanization बड़े शहरों से मतलब है, क्या urbanization मतलब बड़े हाउस या fortification, specialised craft activity, presence of trade, अगर ये सब ये पैरामीटर्स हैं कि अर्बन सेंटर्स को हम कैसे डिफाइन करें, तो हमको ये सब देखना, हमको ये कॉशन बरतना है, एहतियात बरतना है कि हम सेटलमेंट को कैसे एनालाइज कर रहे हैं। मतलब अगर कोई शहर है तो शहर की डेफिनेशन क्या होगी, क्या उसमें वो, वो बहुत बढ़िया फोर्ट होंगे, किले होंगे, शहर बड़े होंगे, सॉरी घर बड़े होंगे, क्राफ्ट एक्टिविटी बहुत बढ़िया होगी। तो सबसे बड़ी मुसीबत तो यही है कि post gupta era में पैरामीटर्स क्या थे।
क्या घरों का जो क्राइटेरिया वो इंपॉर्टेंट है? हो सकता है, लेकिन जरूरी नहीं है, क्योंकि घरों के एरिया तो गांव में भी बहुत बढ़िया होते थे, पब्लिक स्ट्रक्चर्स आपको गांव में भी बढ़िया मिल जाएंगे, तो घरों का जो क्राइटेरिया है वो तो मेरे ख्याल में नहीं होगा। क्या हम उनको शहर कहेंगे जहां पे फोर्टिफिकेशन वॉल बढ़िया हो, बड़ी बड़ी दीवारें हो? नहीं, क्योंकि हमको बहुत सारे ऐसे सेटलमेंट मिलते हैं जैसे रजबादी गंगा, राजबादी गंगा, सॉरी रजबादी गंगा बोल दिया, R A J B A D I G A N G A, Rajbadi Ganga. इसमें हमको ये शहर था लेकिन हमको फोर्टिफाइड वॉल देखने को मिला ही नहीं। हां, जहां पे ट्रेड का एक्सचेंज होगा, जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर सेंटर होगा, वो अर्बन कंसिडर किया जाएगा। और ये साउथ इंडिया में हमको देखने को मिलता है। इंस्क्रिप्शन बताते हैं कि बहुत सारे ऐसे शहर थे, they are considered as the manufacturing centre, यहां पे एक्सचेंज होता था। बिल्कुल शहर तो वही होते हैं ना जब बड़ी बड़ी एक्टिविटीज होगी, है कि नहीं। आर्कियोलॉजिकल रिमेन्स इस पीरियड में क्या है, किसमें डिवाइडेड है? They are divided into religious structures, जैसे मोनास्टिक कॉम्प्लेक्स हो गया, टेम्पल, सेक्युलर आर्किटेक्चर हो गया, हैबिटेशन जोन्स हो गया, आइसोलेटेड डिस्कवरीज और स्कल्पचरल पीसेस हो गया, इन सब में डिवाइडेड है। ठीक है, तो होना क्या चाहिए, मटेरियल एविडेंस क्या होना चाहिए urbanization के लिए, यही सवाल है। हम कैसे एनालाइज करें अर्बनिज्म को post gupta period में? पहला तो सवाल यह है। दूसरा सवाल है किस तरीके के सेटलमेंट्स थे इस पीरियड में। तीसरा सवाल यह है कि हम कैसे अर्बन सिटीज को आइडेंटिफाई करें। और चौथा सवाल यह है क्या अर्बनिज्म जो है, जो अर्ली हिस्टोरिक पीरियड है, कोई डिफरेंस था post gupta period के अर्बनिज्म में और पिछले अर्बनिज्म में, अर्ली हिस्टोरिक पीरियड में कोई डिफरेंस था? इसके सवाल, इस, इन सवालों के जवाब हम लेते हैं जरा। देखो, ये बिल्कुल सही है कि कुछ साइट्स जो थे वो अर्बन सेंटर्स थे। अभी मैंने आपको बताया कि कहीं पे हमको अर्बनिज्म देखने को मिलता है, हैबिटेशन की हमको ज्यादा नॉलेज नहीं है इस पीरियड में, लेकिन अर्बनिज्म तो हमको देखने को मिलता है। लिमिटेड मटेरियल रिकॉर्ड अवेलेबल है सेवेंथ टू ट्वेल्थ सेंचुरी में। ये आप समझ रहे हैं ना कि 600 से 1200 की तक की बात हो रही है, 600 साल की लिमिटेड रिकॉर्ड है, बट स्टिल हमको देखने को मिलता है। ये आर एस शर्मा ने बोला कि अर्बन डिक्लाइन हुआ क्योंकि हमको आर्कियोलॉजिकल रिमेन्स जो है वो एज सच देखने को नहीं मिलते, और जो मिलते भी उससे ये हमको पता चलता है कि urbanization तो कम हुआ, यहाँ पे शहरीकरण कम हुआ, लेकिन उसके बावजूद हमको अर्बन कैरेक्टर देखने को मिलता है। जैसे राजघाट, गंगा प्लेन में राजघाट, हमको सेटलमेंट प्लानिंग और लार्ज स्ट्रक्चर्स देखने को मिलते हैं 300 से 1200 कॉमन एरा तक। पुराना किला में हमको फोर्टिफिकेशन देखने को मिलता है। रोपड़ जो सतलज के, सतलज के पास अभी मैंने बताया, लार्ज ब्रिक बिल्डिंग्स, ईंटों से बनी बिल्डिंग्स हमको देखने को मिलती है। बिहार में बड़े बड़े साइट देखने को मिलते हैं जिसमें स्कल्पचर्स हमको मिलते हैं।
चिरांड की बात करें तो वहां पे हमको सब्सटैंशियल स्ट्रक्चर रिमेन्स देखने को मिलते हैं। नॉन लोकल स्टोन्स भी हमको देखने को मिलते हैं, मतलब वो जो लोकली नहीं थे, जो बाहर से आए, यानी कि एक्सचेंज हुआ, ट्रेड हुआ। वेस्ट बंगाल, बांग्लादेश में बहुत सारे मटेरियल रिमेन्स हमको देखने को मिलते हैं। हालांकि ये तो सही है कि जो देखो अर्बन कैरेक्टर जो है ये बताता है कि अगर ये सब देखने को मिल रहा है बांग्लादेश में, जैसे अगर चलो बांग्लादेश की बात करें, जैसे बांगड़ हो गया, महास्थानगढ़ हो गया, मंगलकोट हो गया, ये सब जो एरियाज है ना ये दिखाते हैं कि अर्बन कैरेक्टर तो था, स्ट्रक्चरल रिमेन्स हमको देखने को मिलते हैं, सेटलमेंट्स और बड़े-बड़े घर भी यहाँ पे हमको देखने को मिलते हैं। साउथ में भी अगर बात करें, वेस्टर्न और सेंट्रल इंडिया की बात करें तो वो भी अर्बन एक्टिविटी हमको दिखाती है। जैसे येलेश्वरम में, पलावेंदु, सिरपुर, वाडनगर, यहां पे हमको बड़े-बड़े घर देखने को मिलते हैं, स्ट्रक्चर्स, इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज देखने को मिलती है। ठीक है, मोनास्टिक स्ट्रक्चर्स तो है ही, मोनास्टिक स्ट्रक्चर्स तो हैबिटेशन एक्टिविटीज के बारे में भी हमको बताती हैं। मो-, देखो कुछ कहीं ना कहीं टेम्पल स्ट्रक्चर से तो हमको हैबिटेशन के बारे में थोड़ा बहुत पता लगे। मॉन्यूमेंटल कैरेक्टर के बारे में, जैसे मॉन्यूमेंट, देखो मॉन्यूमेंटल आर्किटेक्चर हो गया, ऑक्यूपेशनल स्पेशलाइजेशन हो गया, ट्रेडिंग नेटवर्क्स हो गया और इंटरैक्शन हो गया दूसरे लोगों से, अर्बन ग्रोथ की कैसी कैरेक्टरिस्टिक थी, ये कुछ टेम्पल सिटीज में हमको देखने को मिलती है। जैसे चोला ने जो टेम्पल सिटीज बताए बनाई है, कुछ हद तक हमको हैबिटेशन के बारे में पता लगता है। आई होप आपको समझ में आया होगा, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं। देखिए ये urbanization हो सकता है थोड़ा टफ पड़ जाए, मैंने बताया थोड़ा सा टफ मॉड्यूल है, लेकिन मजा भी आपको आएगा। देखो तो शहर कैसे डेवलप हुए। अब अगली बार हम बात करेंगे, अगले लेक्चर में हम बात करेंगे सोसाइटी की। कुछ रहिए, पढ़ते रहिए। इधर से Siddhant Agnihotri साइनिंग ऑफ।